अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज है जी ट्यूसडे और मैं ट्यूसडे का vlog आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बच्चों को थी छुट्टी इलेक्शन डे की, और जिस दिन बच्चे घर में होते हैं ना उस दिन तो मेरे लिए स्पेशल डे होता है, मीन्स कि breakfast उनके लिए स्पेशल होता है। और आज मैं बना रही हूँ जी shakshuka, लोग shakshuka कहते हैं, ये जो भी कहते हैं, तुर्की स्टाइल का एग बना रही हूँ मैं। लेकिन ना मेरे घर में चीज़ ख़त्म हुई हुई थी, तो आपको इसमें अभी चीज़ नज़र नहीं आएगी, लेकिन मैंने प्याज और लहसुन काट के थोड़े से फ्राई किए थे और उसके ऊपर टमाटर, तकरीबन दो अदद टमाटर थे जो कि काट के मैंने डाले। मेरे टमाटर बहुत अच्छे थे, बहुत ही ज़बरदस्त थे। मतलब होता है ना कुछ टमाटर तो बिल्कुल खट्टे नहीं होते या बहुत नरम होते हैं, ये ऐसे नहीं थे, बिल्कुल कहते हैं ना कि जो सैलड वाले टमाटर होते हैं ना वो थे। तो इस वजह से फिर मेरा और भी दिल कर रहा था कि मैं shakshuka बनाऊँ। और इसको मैं टर्न कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी वीडियो की ना स्पीड बढ़ा दी थी कि आप लोग भी बोर हो जाएंगे कि नाज तो सिर्फ यही चीज़ दिखा रही है। अब हमने लेने हैं जी अंडे। मेरे पास यहाँ पे छः अंडे हैं और मैं इनको इस तरह से ऊपर डाल दूँगी खोल के, बस आपने ना, लेकिन कहते हैं कि चेक करना चाहिए कि एग ख़राब ना हो, लेकिन यहाँ पे मोस्टली फ़्रेश ही होते हैं, तो इस वजह से मुझे ये डर नहीं है कि अंडा ख़राब होगा। इंशाल्लाह सब ठीक ही होगा। और छः अंडे हैं जो कि मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं। मोस्ट ऑफ the time इस तरह होता है कि घर में ना चीज़ पड़ी होती है, लेकिन आज ऐसा दिन है कि कोई किसी किस्म की कोई चीज़ नहीं पड़ी हुई ना। तो अब मैंने ये इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दी हैं जी चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स अगर आप चाहें तो ब्लैक पेपर भी, लेकिन मुझे ना ब्लैक पेपर का टेस्ट को इतना ज़्यादा इस पर अच्छा नहीं लगता, सो मोस्टली मैं यूज़ नहीं करती। धनिया मेरा मोस्ट फेवरेट है एग के साथ, चाहे आप ऑमलेट बनाएं कुछ भी बना लेना। और इकरा को भी बहुत पसंद है। इवन अगर आप किसी दिन देखें ना कि इकरा ने breakfast बनाया तो वो shakshuka ही बनाती है और बहुत शौक़ से बनाती है। लेकिन ये कि वो जो भी चीज़ कुक करेगी वो बहुत ही स्पेशल होती है और उसके हाथ में माशाल्लाह से टेस्ट भी बहुत है। घर में रेडीमेड पराठे पड़े हुए हैं, सो आटा वाटा गूंदने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। और इन दिनों पता है मेरा आटा ख़त्म हुआ हुआ है और मैंने सोचा था कि मैं अपना बाज़ार जाऊंगी वहाँ से लेके आऊँगी, लेकिन बस कुछ इस तरह से है कि वहाँ पे जाना ही नहीं हो रहा और कोई ना कोई काम निकल आता है, कोई दूसरा मतलब काम निकल आता है और वो जो आटा लाने वाला काम है वो बीच में ही पड़ा हुआ है। लेकिन अब मैंने सोचा कि किसी भी शॉप पे अगर गई ना तो रेगुलर आटा ले आऊँगी। ये देखिए कितने अच्छे एग रेडी हो गए थे, बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह से। और बच्चों ने भी बहुत ज़्यादा breakfast इंजॉय किया था।
आज ना सनी डे है। मुझे ना असल में जब ठंड होती है ना तो मुझे बिल्कुल इस तरह के दिन अच्छे नहीं लगते कि जब बारिश हो, बादल हो या स्नो हो। और हम आ गए जी, हमने सोचा कि सैटरडे संडे बचा लेते हैं और हम आ गए जी bjs। और आज क्योंकि बच्चों को छुट्टी थी सो बच्चों की स्नैक पिक डे था, मींस कि उन्होंने अपनी चॉइस का फूड लेना था। सो फिर उनको लेके मैं आ गई जी बीजे और जो जो उनको पसंद था हमने ले लिया। अल्लाह उनकी ज़िंदगी करे। बच्चों का होता है ना कि कभी बच्चों का भी फेवरेट पे मूड करता है कि अच्छा मामा हमने ये खाना है, ये खाना है। हम तो रेगुलर वो फूड, हम देसी लोग तो यही खाते हैं कि अच्छा जी रोटी खा ली, सालन खा लिया, लेकिन बच्चों की चॉइसेस अलहदा होती हैं। तो फिर हमने जी उनकी शॉपिंग भी कर ली और फिर हम चल पड़े जी घर की तरफ वापस। शाम बहुत खूबसूरत थी, देखिए बिल्कुल क्लियर स्काई था और मौसम थोड़ा ठंडा था। अच्छा ये जो एरिया है ना, जब मैं यहाँ पे आई थी आप यकीन करें कि यहाँ पे कुछ नहीं था, जंगल होता था। बल्कि इस एरिया में तो लोग आने से भी घबराते थे, बहुत डरते थे। लेकिन अभी मैं हैरान होती हूँ कि इंसान की अल्लाह ने इंसान को इतनी ही क्या कहते हैं कि अकल दी हुई है कि ये एरिया आप देखें, आप कितने खूबसूरत खूबसूरत घर हैं यहाँ पे। और ये सारी जो है ना ये लो इनकम हाउसिंग है और मतलब जो लोग होता है कि ज़्यादा डाउन नहीं दे सकते और जिनकी जॉब्स, लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल जो यहाँ पे आप देख रहे हैं वो सिटी जॉब्स करते हैं और ये घर उनको अलॉट हुए हुए हैं, लेकिन ये उनके अपने घर है ना। और जो अपार्टमेंट्स भी हैं ये सिटी रेंटिंग है, इनमें most of senior senior renting है, मींस के जो आपके पेरेंट्स होते हैं ना उनको ये घर मिले होते हैं। वन बेडरूम है, most of the houses are here is one bedroom. लेकिन बहरहाल जी बहुत अच्छा एरिया उन्होंने डेवलप कर लिया है। और ये देखें जी मैंने आके फ्रिज सेटअप कर लिया था, कुछ बॉक्सेस थे वो निकाल दिए थे मैंने और मैंने सोचा कि तरतीब के साथ ना, हालांकि मेरी फ्रिज इतनी बड़ी नहीं है लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें जगह हो गई थी सब चीज़ों की और मैं रिलैक्स हो गई थी कि शुक्र है सारी चीज़ें फ्रिज के अंदर आ चुकी थी और जो चीज़ें बाहर रहने वाली थी उनको मैंने बाहर रख दिया था। और इकरा लेके आई थी जी क्रैब, और मैंने ज़िंदगी में कभी क्रैब नहीं खाए, लेकिन उसको शौक़ था कि मामा मैं ले लूँ ले लूँ। मैंने मैंने कहा कि आज आपका दिन है जी, आपने जो खाना है आप ले आओ। सो उसने ना अपने स्टाइल में, इंग्लिश स्टाइल में बनाए थे और उसकी बटर सॉस भी साथ में, बहुत मज़े की ये सॉस थी। अच्छा क्रैब इतने मज़े का होता है, मुझे इसका अंदाज़ा नहीं था। अच्छा आप ये टेबल की मेसी मेसीनेस पे नहीं जाइएगा क्योंकि टेबल पे ना मैंने जब जितनी भी ग्रॉसरी लेके आई थी टेबल सामने था तो मैंने टेबल के ऊपर रख दी थी। और फिर बच्चों को इतनी भूख लगी हुई थी कि बस हमने ये, मैंने इकरा को बोला कि इकरा मैं ग्रॉसरी ठीक कर रही हूँ, और उसने इतनी मज़े का ये पोटैटोज़ और क्रैब्स और इसकी सॉस रेडी कर ली और बच्चे जो एंजॉय कर रहे थे। लेकिन ना इसमें सबसे ज़्यादा जो लक थी ना वो मैं आपको कहूँ, इवन देखें फीडर भी यहीं पे पड़ा हुआ है जो गाड़ी में गया हुआ था ना। तो ये देखें मिन्सा की लक माशाल्लाह से कितनी अच्छी है। और मिन्सा को ना अब आई थिंक उसके नेल्स थे ये क्या था, I don't get it, but she knows how to crack the crab.
और वो इतने मज़े से उसको ना हम सब हैरान हो रहे थे कि किस तरह से उसको पता भी चल गया, लेकिन मैं किसी सूरत भी ना मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि ये क्रैब किस तरह से खाते हैं और क्या होता है, लेकिन बहुत मज़े का होता है वाकई। मैं कहती हूँ कि वो कुछ लोग कहते हैं ना कि क्रैब्स के लिए क्रेज़ी होते हैं, तो अब मुझे समझ आ रही थी कि वो क्रैब्स के लिए क्यों क्रेज़ी होते हैं। अब मैं बना रही हूँ यहाँ पे जी मटन, और मटन मैंने जब सारी जो ना अदरक लहसुन टमाटर सारे मसाले इकट्ठे डाल दिए थे, मैं डिफ्रॉस्ट करके गई हुई थी और आज बहुत मज़े का ना आज मटन बनने वाला है। इतने दिन हो गए हैं ना और इतना दिल कर रहा था मेरा, सही बात है, लेकिन ना मटन का ये है कि यहाँ पे थोड़ी सी स्मेल होती है तो उसको बहुत ही अच्छे तरीके से पकाना पड़ता है ताकि वो स्मेल चली जाए। ये मैं जी ऑर्गेनिक can sugar लेके आई थी और कभी लेके नहीं आई, टेन पाउंड का ये पैकेट था, तो मैंने सोचा कि मैंने सुना है कि जब आप चाय पीते हैं तो इसकी चाय बहुत अच्छी होती है। होती ये शुगर ही है, क्योंकि शुगर कोई भी हो ना वो इतनी हेल्दी नहीं होती, आपको थोड़ी यूज़ करनी चाहिए। शुगर किसी भी चीज़ में हो तो आप अगर ज़्यादा इस्तेमाल करें तो वो अच्छी नहीं होती। अच्छा, मटन मेरा अभी यहाँ पे भून चुका था, मीन्स कि उसका पानी ड्राई हो गया था। ये पॉइंट होता है कि जब आप सारी चीज़ें मिक्स करके पकाते हैं ना यानी गोश्त, तो आपको उसको बहुत ज़्यादा भूनना होता है। तो मेन जो खूबसूरती होती है, जो टेस्ट होता है ना, वो गोश्त का आता है उसको भूनने में। राइस मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए थे और गोश्त को मैं ना इसी तरह से हिला रही थी। तकरीबन हमने इसे दस मिनट के करीब या दस से ज़्यादा ही ना हमने इसको भूनना है। जब आप इसको इस तरह से भूनेंगी तो इतना अच्छा उसका वो ना टेक्सचर हो जाएगा, उसका कलर भी, हालांकि देखें मैंने कोई प्याज ब्राउन नहीं किए, कुछ नहीं किया, लेकिन उसका कलर देखें आप, माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इतना ज़बरदस्त कलर था और उसका टेस्ट इतना मज़े का था ये गोश्त के मैं आपको क्या बताऊँ। तो आप लोग ये ट्रिक देखिएगा कि जो भी मसाले आप डालें, आपका मेन ये है कि आपने उसको भूनना बहुत अच्छा है। गोश्त का मज़ा होता ही भूनने पे है। और आजकल मैंने ये जिंजर टी, ग्रीन टी शुरू की हुई है खाना खाने से पहले, क्योंकि एकदम से ना मुझे लग रहा है कि हालांकि मैं खाना भी बहुत कम खा रही हूँ बिलीव मी, लेकिन ना मेरा वेट एकदम से मैं गेन कर गई हूँ ऑलमोस्ट टेन पाउंड। और यहाँ पे शाही ज़ीरा मैं थोड़ा सा पीस रही थी, मैं गोश्त के ऊपर डालूँगी। हमेशा आप ना जब भी आपका गोश्त रेडी हो जाए ना तो उसके ऊपर ये गरम मसाला पाउडर या ज़ीरा पाउडर ज़रूर डाला करें, उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आज का जो vlog है ना आपको अच्छा लगा होगा, आज की जो daily routine है मेरी आपको अच्छी लगी होगी। मैं हूँ Pakistani mom in America और मैं हमेशा आपके साथ अपनी रूटीन शेयर करती हूँ। देखें माशाल्लाह से गोश्त की शक्ल देखें आप, और इसका टेस्ट भी ऐसा ही था। और मौसम यहाँ पे बहुत अभी ठंडा होने वाला है और दुआ कीजिएगा हमारे लिए। कहते हैं ना कि कोई पता नहीं होता कब किसकी दुआ लग जाए। आप लोगों के लिए सामने बहुत अच्छे व्लॉग्स आने वाले हैं। सो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ और फ़ी अमान।